पशुपालन लोन और KCC के लिए पायलट प्रोजेक्ट कर रहा है। अगर ये पायलट सफल होते हैं तो पशुपालन लोन और KCC तुरंत मिलने लगेंगे। इस पर और जानकारी लेते हैं अंकुर मिश्रा से।
मैं इस समय जी ट्वेंटी में RBI इनोवेशन पवेलियन में हूं और यहां पर मैं आपसे आपको दिखाने वाला हूं दो ऐसे नए पायलट प्रोजेक्ट जिसमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया काम कर रहा है। पहला है किसान क्रेडिट कार्ड। यहां पर सात बैंकों के साथ टाई अप किया गया है और आइडिया यह है कि इंस्टेंट सैंक्शन हो और इंस्टेंट डिस्पर्सल हो। अभी तक जो कस्टमर को टाइम लगता है वो आठ से दस दिन सैंक्शन में ही लग जाता है और आइडिया ये भी है किसी भी तरीके से अंडर राइटिंग प्रैक्टिसेस में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। जो खसरा नंबर है, सर्वे नंबर है, उसको यूज करके लैंड डिटेल्स कस्टमर के पाए जा सकते हैं और उसके बाद आधार नंबर और पैन कार्ड नंबर से उसका क्रेडिट डेटा निकाला जा सकता है। तो यहां पर तुरंत आइडिया लग जाएगा कि आखिर कितना लोन कस्टमर ले सकता है और उसी के हिसाब से तुरंत सैंक्शनिंग हो सकती है। जो सात बैंक मैंने आपको बताया उनके नाम है Union Bank, IDFC First Bank, Central Bank, HDFC Bank, Indian Bank. तो ये सारे बैंकों से अलग अलग स्टेट में टाई अप किया गया है और ताकि अभी ये पायलट प्रोजेक्ट कंडक्ट किया जाए और उसके बाद फाइनल इस तरीके का कोई प्रोडक्ट उतारा जाए। इसी तरीके से दूसरा एक प्रोजेक्ट है डिजिटल कैटल लोन। यहां पर जो दिक्कत होती है अभी तक कस्टमर को कि वो किसी भी तरीके का जो लोन ऐसे लेने जाता है उसमें एक तो किसी कोई प्रूफ देना है, कहीं पर उसे बैंक के चक्कर काटने पड़ते हैं, तो वो सारा जो टाइम ड्यूरेशन है वो घट जाएगा। यहाँ पर इंस्टेंट एप्लीकेशन खुद कस्टमर भी कर सकता है और चाहे तो बैंक का अधिकारी भी कर सकता है। जो डिजिटल कैटल लोन के प्रोसेसेस हैं वो बिल्कुल डिजिटल रहेंगे और यहाँ पर जरूरी चीज ये है कि जो गुजरात के स्टेट में अभी पायलट प्रोजेक्ट चल रहा है उसका जिस तरीके से नतीजा आता है, न सिर्फ सिर्फ डिजिटल कैटल लोन में बल्कि KCC डिजिटल में भी जिस तरीके का नतीजा आता है उसके बाद फाइनल डिसीजन होगा कि कैसा इसका जो फाइनल स्वरूप होगा। इस तरीके के जो लोन डिसबर्सल का आइडिया है Reserve Bank of India innovation hub का।
हाँ, एशिया।